राष्ट्रपति ने आज नई दिल्ली में राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान किए। प्रधानमंत्री ने हिमाचल में भारतीय जनता पार्टी की युवा संकल्प रैली को किया संबोधित, युवा शक्ति को और सशक्त बनाने का किया आह्वान। गृह मंत्री ने बिहार में राजनीतिक स्थिति की समीक्षा की, सीमा निगरानी चौकियों के भवन का भी किया उद्घाटन। और राज्यपाल ने बस्तर प्रवास के दौरान लोगों से की मुलाकात, एकल अभियान परिचय और सम्मान समारोह में हुई शामिल। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं मोनिका शर्मा और आइए अब देखते हैं समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज राष्ट्रपति भवन में वर्ष 2020-21 के लिए राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान किए। कुल 42 पुरस्कार दिए गए। दो विश्वविद्यालय, 10 राष्ट्रीय सेवा योजना इकाइयों और उनके अधिकारी और 30 स्वयंसेवकों को ये पुरस्कार दिए गए। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर और केंद्रीय युवा मामले और खेल राज्य मंत्री निशित प्रमाणिक, युवा मामले सचिव संजय कुमार और अन्य गणमान्य व्यक्ति इस अवसर पर उपस्थित थे। युवा मामले और खेल मंत्रालय विभाग प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान करता है। यह पुरस्कार देश में स्वैच्छिक सामुदायिक सेवा, राष्ट्रीय सेवा में विशिष्ट योगदान देने वाले विश्वविद्यालयों, कॉलेजों, प्लस टू काउंसिल्स, उच्चतर माध्यमिक, एनएसएस इकाई और कार्यक्रम अधिकारियों और एनएसएस कार्यकर्ताओं को दिए जाते हैं।
आप मेंस्ट्रुअल हाइजीन जागरूकता तथा फ्री किट वितरण कार्यक्रमों के जरिए जुटी रही। एडॉप्टेड गांवों में गरीब और जरूरतमंद महिलाओं तक पहुंची। पैंडेमिक के दौरान आप भोजन, मास्क, सैनिटाइजर वितरित करती रही। सुश्री सृष्टि कौल, एनएसएस स्वयंसेवक।
राष्ट्रीय सेवा योजना की शुरुआत स्वैच्छिक सामुदायिक सेवा के माध्यम से युवाओं के व्यक्तित्व और चरित्र का विकास करने के प्राथमिक उद्देश्य के साथ वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। महात्मा गांधी के आदर्शों से प्रभावित राष्ट्रीय सेवा योजना का आदर्श वाक्य है, स्वयं से पहले आप।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में भारतीय जनता पार्टी की युवा संकल्प रैली को वर्चुअल तरीके से संबोधित किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि एनडीए सरकार ने युवा शक्ति को और सशक्त बनाने के लिए अनेक पहल की हैं। श्री मोदी ने कहा कि युवाओं को ज्यादा से ज्यादा अवसर देना हमेशा भाजपा की सर्वोच्च प्राथमिकता रही है। श्री मोदी ने कहा कि आज दुनिया में भारत की साख जैसे जैसे बढ़ रही है, वैसे वैसे भारत को जानने और समझने के लिए पूरी दुनिया लालायित हो रही है।
युवाओं को ज्यादा से ज्यादा अवसर देना हमेशा से भाजपा की सर्वोच्च प्राथमिकता रही है। मुख्यमंत्री हो, सांसद हो, मंत्री हो, भाजपा देश का वो राजनीतिक दल है जिसमें हर जगह युवाओं का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है। ऐसा इसलिए है क्योंकि भाजपा देश के युवाओं पर, हिमाचल के युवाओं पर सबसे अधिक भरोसा करती है। अब देश की युवा शक्ति मिलकर आजादी के अमृतकाल में भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का संकल्प पूरा करेगी। मंडी में हो रहा यह आयोजन इसी युवा शक्ति का, युवाओं पर देश के इसी विश्वास का प्रतीक है। मेरे नौजवान साथियों, आज दुनिया में भारत की साख जैसे जैसे बढ़ रही है, वैसे वैसे भारत को जानने समझने के लिए, भारत से जुड़ने के लिए पूरी दुनिया लालायित हो रही है।
श्री मोदी ने कहा कि मुद्रा योजना में हिमाचल प्रदेश ने सराहनीय कार्य किया है। हिमाचल में मुद्रा योजना के तहत अब तक 14,500 करोड़ के मुद्रा लोन दिए जा चुके हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के किशनगंज में बूढ़ी काली मंदिर में पूजा अर्चना की और आरती में शामिल हुए। इस मंदिर में पूजा करने वाले श्री शाह पहले गृह मंत्री हैं। गृह मंत्री ने सीमा सुरक्षा बल, सशस्त्र सीमा बल और भारत तिब्बत सीमा पुलिस के महानिदेशकों के साथ सीमा सुरक्षा के मुद्दे पर समीक्षा बैठक ली। बैठक में सीमावर्ती क्षेत्रों के वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया। इससे पहले श्री शाह ने किशनगंज के सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के शिविर से फतेहपुर, पेकटोला, बेरिया, आमगाछी और रानीगंज स्थित चार सीमा निगरानी चौकियों के भवन का उद्घाटन किया।
देश के पूर्वी क्षेत्र में जो नक्सलवाद फैला था, उसके खिलाफ अनेक बलिदान देकर एक कठोर लड़ाई लड़ने का काम किया है। और इसी का सुफल आज ये है कि आज बिहार और झारखंड के क्षेत्र में लगभग लगभग नक्सलवाद समाप्त होने के कगार पर आया है। कह भी सकते हैं कि समाप्त हो चुका है। पूरा पहाड़ हो, जंगल हो, दोनों जंगलों में आज हमारी सीआरपीएफ की एक प्रकार से वर्चस्व स्थापित होने का काम समाप्त कर दिया गया है और इसमें एसएसबी के योगदान को पूरा देश हमेशा ध्यान में रखेगा।
गृह मंत्री ने कल बिहार में मौजूदा राजनीतिक स्थिति की समीक्षा के लिए सांसदों, विधायकों और पार्टी के पदाधिकारियों के साथ बैठक की थी। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की बिहार इकाई की कोर समिति के साथ भी एक समीक्षा बैठक की थी ताकि राज्य के लिए राजनीतिक रणनीति तय की जा सके। राज्यपाल अनुसुईया उइके इन दिनों बस्तर प्रवास पर हैं। इस दौरान उन्होंने चित्रकूट स्थित विश्राम गृह में लोगों से मुलाकात कर उनकी समस्याएँ सुनी और अधिकारियों से उचित समाधान के निर्देश दिए। सुश्री अनुसुईया उइके कोंडागांव में एकल अभियान परिचय और सम्मान समारोह में शामिल हुई। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि सरकार ने अनुसूचित क्षेत्रों के विकास के लिए अनेक नियम बनाए हैं, जिसके तहत अनुसूचित जनजाति वर्ग को सुरक्षा दी जाती है। ऐसे अनुसूचित क्षेत्रों में पांचवी अनुसूची के अनुसार ग्राम सभा को विशेष शक्तियाँ देकर उन्हें सशक्त बनाया गया है, ताकि वे अपना विकास सांस्कृतिक मूल्यों और परंपराओं के साथ कर सकें। राज्यपाल ने कहा कि एकल अभियान के तहत संस्कृति, परंपराओं और राष्ट्रीयता की जो प्रेरणा लोगों को दी जा रही है वो सराहनीय है। राज्यपाल ने शिल्प नगरी का अवलोकन कर शिल्पकारों से मुलाकात की और साथ ही अपने गोद लिए ग्राम सल्फी पदर का भी दौरा किया। राजनांदगांव जिले में भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने एक दिवसीय धरना प्रदर्शन कर राज्यपाल के नाम ज्ञापन कलेक्टर को सौंपा। इन कार्यकर्ताओं का कहना है कि राज्य सरकार ने आरक्षण के मामले में अदालत में अपना पक्ष उचित तरीके से नहीं रखा, इसलिए 50 फीसदी से ज्यादा आरक्षण को असंवैधानिक ठहराया गया है। इन कार्यकर्ताओं ने आरक्षण को यथावत रखने की मांग की है। इस बारे में भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष एमडी ठाकुर ने कहा कि उन्होंने 32 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग सरकार से की है।
आरक्षण पर उन्होंने निर्णय दिया है, अंठावन प्रतिशत आरक्षण नहीं दिया जाएगा ऐसा करके किया है। उसमें हमारे जनजाति समाज को जो बत्तीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया था वो समाप्त हो करके केवल बीस प्रतिशत में आए आ गया है। तो हम उसको पुनः बत्तीस परसेंट आरक्षण मिले, इसके लिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट तक दूसरा वकील रख करके, अच्छे वकील रख करके इसको लीगल रूप से भी करेंगे।
श्री ठाकुर ने कहा कि मोर्चा के कार्यकर्ता गांव-गांव जाकर आरक्षण के बारे में समाज के लोगों को जागरूक करेंगे। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक देश में 217 करोड़ 41 लाख से ज्यादा कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। इस वर्ष 16 मार्च से 12 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के किशोरों के लिए टीकाकरण अभियान शुरू किया गया था। इसके तहत अब तक 4 करोड़ 9 लाख से ज्यादा किशोरों को टीके की पहली डोज दी जा चुकी है। वर्तमान में चौवालीस हजार चार सौ छत्तीस रोगियों का इलाज चल रहा है। स्वस्थ होने की दर अठानवे दशमलव सात एक प्रतिशत है। पिछले 24 घंटों में कुल 5,719 मरीज ठीक हुए हैं। इधर छत्तीसगढ़ में कल छिहत्तर मरीज पाए गए हैं। वहीं पॉजिटिविटी दर एक दशमलव एक प्रतिशत है। प्रदेश में 548 सक्रिय मरीज हैं। प्रदेश के 11 जिलों में कोरोना का कोई भी मरीज नहीं पाया गया है। बिलासपुर जिला पुलिस ने यातायात नियमों के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए वॉकाथॉन का आयोजन किया। इस कार्यक्रम में पुलिस अधीक्षक सहित बड़ी संख्या में गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। कार्यक्रम में शामिल वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पारुल माथुर ने कहा कि सभी को यातायात नियमों का पालन करना चाहिए, जिससे हादसों से बचा जा सके।
सुरक्षा सप्ताह का छठवां दिन है, कल इसका समापन है और आज हम लोग सभी रिवर व्यू में इकट्ठा हुए। पहले जुम्बा का आयोजन हुआ और अब एक तीन किलोमीटर का वॉक है। सभी में संदेश ये है, ट्रैफिक नियमों का पालन करें, ट्रैफिक सुरक्षा अपनाएँ, जिससे कि हमारा यातायात सुगम बन सके और सुरक्षित बन सके। इसमें जितने भी लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, मैं सभी को बहुत धन्यवाद देती हूँ और जनता से अपील करती हूँ कि सुरक्षित बने और सुरक्षित चलें।
वहीं road safety commissioner Sanjay Sharma ने कहा कि सड़क सुरक्षा जागरूकता बहुत आवश्यक है। देश में एक साल में सड़क दुर्घटना से करीब डेढ़ लाख लोगों की मौत होती है।
सड़क सुरक्षा जागरूकता बहुत आवश्यक है और जैसा कि पूरे देश में लगभग डेढ़ लाख लोगों की मृत्यु होती है, छत्तीसगढ़ में लगभग चौदह पंद्रह हज़ार एक्सीडेंट्स में पाँच हज़ार से अधिक लोगों की मृत्यु होती है। ये बड़ा चिंताजनक है और इसके लिए सबको समवेत प्रयास करने की ज़रूरत है। ये जागरूकता का प्रयास है, पूरे प्रदेश में अलग अलग स्थानों पर इस तरह के आयोजन होते रहेंगे। मैं छत्ती विशेषकर न्यायधानी की पुलिस को साधुवाद देना चाहता हूँ कि बहुत अच्छा अवेयरनेस का प्रयास हुआ है। सब लोग मिलकर यदि कोशिश करेंगे तो निश्चित रूप से सड़क दुर्घटनाओं में कमी आएगी।
कार्यक्रम में स्कूलों के शिक्षक, शिक्षिकाएँ, विद्यार्थी, एनसीसी कैडेट्स और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने भी भाग लिया।
बहुत अच्छा अभियान है, खासकर ये जो हमारे यूथ हैं उनके लिए, क्योंकि हम देखते हैं कि ज़्यादातर जो दुर्घटनाएँ हैं जिसमें जो प्रभावित होते हैं वो हमारा यूथ जनरेशन है, तो उनको यहाँ से एक बहुत अच्छा मैसेज मिलेगा कि हमको हमारा बचाव हमको खुद करना है, क्योंकि हमसे ही हमारी फैमिली है, हमसे बहुत आशाएँ हैं, इच्छाएँ हैं, तो हमको उनको बनाए रखना है और अपनी सुरक्षा हमको खुद करनी है।
आज हम सबने यहाँ ट्रैफिक वीक एंजॉय किया पूरे सप्ताह भर और आज की यहाँ जो सेशन था जुम्बा और वॉक मैराथन का वो बहुत अच्छा था और हम सबने बहुत एंजॉय किया। यहाँ बिलासपुर में ट्रैफिक अवेयरनेस की बहुत ज़रूरत है और मैंने ये देखा कि एक वीक में लोग जागरूक भी हुए हैं। ये सारे प्रोग्राम्स बहुत इनिशिएटिव थे जिससे हमें बहुत मदद मिली है।
बिलासपुर में आयोजित ये वॉकेथॉन शहर के विभिन्न स्थानों से होकर गुजरी, जिसमें पुलिस और जिला प्रशासन के अधिकारी भी शामिल हुए। शक्ति की आराधना का पर्व शारदीय नवरात्र के शुरू होने में अब कुछ ही दिन शेष हैं और इसके लिए तैयारियाँ भी अंतिम चरणों में हैं। ट्विन सिटी भिलाई में भी नवरात्रि को लेकर खासा उत्साह है। यहाँ बंगाल और ओडिशा के मूर्तिकार देवी प्रतिमाओं को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं। शहर में देवी माँ के विभिन्न स्वरूपों की प्रतिमाएँ बनाई जा रही हैं। ये मूर्तिकार बंगाल और छत्तीसगढ़ की मिट्टी का इस्तेमाल कर प्रतिमाएँ बना रहे हैं। इन मूर्तिकारों ने बताया कि समितियों की मांग आने पर वे मूर्तियाँ बनाते हैं।
जिस तरह मूर्ति आता है मतलब जिस तरह फोटो लेके आते हैं जो है इसी तरह हम लोग बनाते हैं। घर में बैठता है बैठाते है छोटा छोटा मूर्ति भी लेता है और बड़ा बड़ा मूर्ति भी जाता है और बाकी मिट्टी का ही मूर्ति मिलता है। बाकी पीओपी का तब बंद हो गया पी का बैन हो गया इसलिए हम लोग मिट्टी का ही बनाते हैं हम लोग।
हमारे पास यहाँ यहाँ ही बनाते हैं ऑर्डर बाहर से आता है दूर दूर से। लेकिन जितना बड़ा मूर्ति ऑर्डर है सब मंदिर में जाता है। और बाकी यहाँ नवरात्रि को हम बनाता है। यहाँ आके सब मूर्ति ले जाता है ऑर्डर देता है और ले जाता है।
दुर्गोत्सव समितियाँ इन दिनों विशाल पंडालों का निर्माण करवा रही हैं। भिलाई के लाल मैदान में समिति द्वारा नशा मुक्ति जागरूकता की थीम पर आधारित झांकी बनाई जा रही है। दूरदर्शन केंद्र रायपुर से प्रसारित होने वाले प्रादेशिक समाचार को आप YouTube पर भी देख सकते हैं। हमारे YouTube channel Chhattisgarh DD news पर प्रादेशिक समाचार उपलब्ध रहेगा। YouTube चैनल का लिंक और क्यूआर कोड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अपने एंड्रॉयड फोन से क्यूआर कोड स्कैन कर आप छत्तीसगढ़ डीडी न्यूज लिंक पर जा सकते हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ डीडी न्यूज फेसबुक और ट्विटर पर भी उपलब्ध है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त। नमस्कार।